कोई सिख, कोई जाट मराठा, कोई गोर्था, कोई मदरासी, सरहत पर रहने वाला हर वीर था है और रहेगा भारत वासी 98.3 मेर चीपर प्रतीक है आपके साथ और जब बार आर्मी की होती है तो मुझे पता नहीं क्यों अंदर से ऐसा जोश जुनून वो ऐसा लगता है कि अभी ऐसे नस कटेगी तो शायद ये धग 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 दिल नहीं, वंदे मातरम, जैहिंद, भारत माता की जाए इस तरीक उनको शिकस्त दूँगा, वो चीज़े उनकी नहीं पूरी हो पाती है, तो उन लोगों की फैरिस्त में एक नाम मेरा भी है, प्रतीक नाम है मेरा, 98.3 मिर्ची पर आप मुझे सुनते हैं, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होते हैं, जो सर्फ सोचते नहीं हैं, बलकि वो भारत म की सेना में सर्विस दी है अपनी, मेरे साथ में इस वक्त एक ऐसे इंसान हैं, जो ने कहा जाए कि ना सिर्फ भारतिये सेना में अपने आपको इन्वाल्व किया, बलकि उन्होंने बहुत सारे ऐसे काम करें, ऐसे बच्चे हैं, उनके स्टूडेंस हैं, जो वहाँ पर जाते हैं, जो उसके फाउंडर डिरेक्टर है, मैं चाहता हूं कि एक बार आप अपना नाम हमारे देखने वालों को और सुने वालों को बाता है, थैंक्स प्रतिक जी, इट इस में प्रविलिज तो बी हेर, और बहुत अच्छा लगा, आपके साथ आज मिलके मौका मिला मुझे, मैं शिषर दिचचित और एंदाटर सेंच्यूरिन एडूकेशन प्रविट लिमिटेड अबच्छे सेंच्यूरिन डिफिंस एकड़मी के नाम से जानते हैं, और भी ओफर ओस लाइग निएड़िया नाम पोसे इसेशली ऑफीसर काड़र, ग्रेट अब आइड़ याइम अ सवाचा करमणा इस सद्धानत पे काम करती है और मनसा जो है यानि मन को समझना वो हमारे सिशिर भाई मैं भाई वोलूंगा वो इस चीज में हम लोगों को सिखाते हैं लोगों को बताते हैं मैं आप के बारे में अगर बात करों तो छोगों को अर्मी में भहत्ता है इसके बीछे की आ लगों नहीं को सबस्क्राइब करेशनी मुझे भी जाना हो गया और सोचा था और याइटी की तरफ जायेंगे अगर वगरमें बढ़ने में एवरिस थे नहीं हो पाया फॉज की तरफ निकल गया और जाने के बाद यह लगा कि जो दिक्कते जो प्रॉब्लम्स हमने फेस करी विकाइब अभी तो इंग्लिस में थोड़ी बात कर रहा हूं बर नहीं कर पाता था और तो मुझे यह डिफिकल्टी लेवल फेस हुई कि एक बच्चे को जो गाहों से आता है यह डिफरेंट बैग्राउंड से आता है इसा हो सकता है कि उसके पास कोई ऐसी दिक्कत हो जिसकी वजह से वह उस लेबल की तैयारी नहीं पार रही उसको एक मौका नहीं मिल पार है तो यह सोचते सोचते कहीं न कहीं जब मैं NCC में ट्रेनिंग कर रहा था तो मेरे इस्ट्रक्टर थे वह पता नहीं मुझे बुला लिया करते थे मेरी 16 सोला साल का था में और वह कहते थे कि इस भी पड़ाओ मुझे मेरी इस भी लगी हुए तुम बताओ इस भी के वारे में और आज देखते ही देखते हमारी टीम इंडिया की लीडिंग डिफेंस अकैडम अब यह और आज यह आएम में हो या कोई भी आउम फोसिस की एकडमी इंडिया भर में हो नो डाउट मैं खुद भी देखता रहता हूं मैं कभी भी जब लखनों की सडकों पर गुजरता हूं आम तोर पर आपकी एकडमी के बाहर से ही मेरा रोस का आना जाना होता है तो बहुत सारे बच्चे जो सेलेक्ट हो चुके हैं उनकी फोटोस उसमें होती है वाके में इसा प्राउट फिलिंग अच्छा आपने गाउं का जी करकर और भारत एक ऐसा देश जहां की 70% जनता जो है वो गाउं में निवास करती है गाउं से जुड़ी हुई है तो अब हाला मतलब आपके समय से क्या देखते है अब तब तब लोगों का इंट्रेस्ट या अब लोगों का इंट्रेस्ट शेहरों की अप एक्षा गाउं वाले जादा इंट्रेस्ट लेते हैं क्यों देखिए आम फोसेस की सबसे खास बात यह है कि अनलाइक आईटी और इन अदर एक् यह देखते हुए क्योंकि बहुत सारे स्टुडेंट्स हमारे हैं जो हर साल हर इंटेक में अपने एक्जामपल सेट करते हैं मैं मुझे याद आता है कि जब मैं असाम में मुझे टीडी पे जाना था उना चल जाना था तो मैं टूटिंग था चाइना बॉडर से काफी पास पड़ता है तो जब मैं वहां गया तो वहां पर एक बोड में बड़ा अच्छा कोटेशन लिखा हुआ है शेर साम मूवी में तब इस लाइन का मतलब समझ में आता है कि है क्या विकस अन्फेमिलर सिच्वेशन एड्वर्स कंडिशन और वहां भी आपको एज लीडर एज वारियर आपको अपनी अबिलिटी को प्रूफ करना होता है कोई यह नहीं पूछता है कि खाना खाया कि नहीं खाया बट एज लीडर आपको यह इंसूर करना है कि आपके सबॉडिनेट आपकी टीम मोटिवेटेड है और बिल्कुल अच्छे तरीके से चाहे जो सिच्वेशन ओपर सित्या कोई भी आपकी खुद की छुट्टी मिली नहीं मिली उसको कोई नहीं पूछेगा बर अट सेम ताम यूब आ इन सारी चीज़ों पर बात करते हूं और आपका भी सब्जेक्ट मनो विग्यान रहा है तो जैसे मेरा हमेशा से रहता है कि वह कहता है कि सोल्जर कभी हॉलिडे पर नहीं होता यह इतना इनर स्ट्रॉंग स्ट्रेंथ जो होती है वह कैसे आती है आप किस तरीके से इतने अच्छा तयारी करता है तो मैं हमेशा से कहता हूं वह बैंक, रेलवे, से या जेए की तयारी से बिल्कुल अलग है तो पहले माइंड सेट है इस इस आप मैस में अच्छे हैं फिजिक्स में अच्छे हैं इससे आप आम फोसेश जोईन करें नहीं देखिए अगर मैं आम फ फिक्स होती है सबसे खास बात यह है तो इसके लिए क्या है मेंटल टफनेस, टाइम मैंजमेंट, गोल क्लारिटी एंड गोल सेटिंग इस वरी इंपरेटिव आप उधर वही फार्म भर दे रहा है जई का भी उधर एंडिया का भी फार्म भर दे तो इसका मतलब कहीं नहीं यह क्लारिटी मेंसिंग होती है तो पहले ही यह गाइडेंस हमारे टाइम में में भी उतना गाइडेंस नहीं था बच्चों को अवेर्नेस नहीं थी यूट्यूब और सोसल मीडिया पोर्टल इतने हाई फाई नहीं हुआ करते थे सायद वाट्सैप आया था उस टाइम में जैसा भी आपने पूछा था आज के सिनारियो में मुझे लगता है कि बच्चों को सब पता होता है अपडेटेड होते हैं क्या हो रहा है कैसी लाइफ है तो मुझे लगता है कि जनलव एवेंनिस उनको जानना चाहिए उनको इंको इमपॉर्टंस देखनी चाहिए और उनक से जा करके थोड़ा तब शायद लखनों को एक रेडियो जोकी नहीं मिलता बट हान डेफिनेटली एक आमी परसन तो मिली जाता कहीं न कहीं एक सवाल यहां से आता है जैसे आपने बताया कि रूरल बैक्राउंड के लोगों का बताया अभी कुछ दिनों पहले एंडिये का रिजल्ट आया एंडिये जिनको एंडिये मतलब उसमें जा करके वो उनका उन्होंने भी अपनी एक पहुंच बनाई अपनी एक सीट हासल की त पहले एक कम समय मिला था और वो फ़्याइले जान कर गई और बहुत सर्प्राइज नहीं होगा जब और बात करें तो अभी हाली में रिजल्ट आया और हमारे हाइस सेलेक्शन सें काफी si bak to back सेलेक्शन सें डेली यह भी वाट्साइप आता है अभी वाट्साइप कोलता हू वह आपसा के SSB ट्रिनिंग को जोईन करूंगा तो कहीं न कहीं रिटेन रिजल्ट्स हमारे बहुत बहतर हैं और इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही है कि हमारे टीम जो है टीम सेंचूरिन है उसमें जो क्वालिफाइड मेंटॉर्स हैं चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट सब्सक्राइब करते हैं तो मुझे लगता है कि बच्चे को आम फोसिस के जाने के लिए यह सब कुछ चहिए बहुता है कि एक सवाल यहां पर इसी सबनता है कि एक तरफ बहुत ही ग्लामरेस मैं इसले बोलूँगा क्योंकि वह कॉर्प्रेट कल्चर वाले कोर्स होते हैं अ जिसमें मैं खुद हूँ और एक तरफ ऐसा जहां पर आपको दिन नहीं देखना दोपहर नहीं देखना रात नहीं देखना इस तरीके के कोर्स तो क्या बच्चे बच्चों का इंट्रेस्ट पहले के मुताबिक अभी बढ़ा है या कम हुआ है और प्लीज बी ओनेस्ट दे और एक अभी बात चल रही है टूर अफ ड्यूटी कॉंसेप्ट के जिसमें हर घर से एक फोजी जाए तो कहीं ना कहीं जब यह समझ में आ रहा है कि आम फोसे एक ऐसा नोबल करियर है और यूर बेसिकली फ्रम राजस्थान से अगर आप है तो वहां देखते होंगे या सब से को इब का दीटिया है और जो आहें को सवाल है अब कर देख रहे हैं गर्ल्ज चेयले अप देख रहे होंगे आप ग्यां我 दोनोरे ऑसवा ब्निया आ हिए और मेरे दौनू बच्चे जो अभी एंडिया ये में जा रहे व से इंडिया है कियोंकि सेक्योर्ड करेंड ओप्षन के साफ साथ यहां पर गया जीने का तरिका टो यही एक सबसे अलग बनादेता हो जाकरके ओध्यों कि रोल्ल में कर आ Was एक अच्छा इंपैक्ट बना सकते हैं तो मुझे लगता है कि सारे करियर से अगर मिला दूँ तो यह ऐसा करेर है कुछ भी पढ़ाई कलने आपको आम फोसित में आते हैं तो उसकी यूटिलिटी और वहां पर उसका यूटिलिजेशन बिश्ट हो सकता है आपने बात करा जैसे की पब्लिक पाटिसपेशन आपने जो जिकर करा तो यह बात बिल्कुल सही है यह हमारा इतेहास रहे dalए बारती संस्क्रिती का कि जब राम जी की फौज बननी थी तब वानरों ने फौज में प्सपेशन किया था और उसमें अट माहिलाऊ नें पशुऩशन किया शीकल बात you तो वो संसकत का knowledge भी आपको arm process में utilize हो जाएगा क्या बात है, so मैं आपसे एक चीज़े पूछूँगा हम अपनी conversation के end में आ रहे हैं कि जैसे rural areas के लोग हैं और बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं they can't afford the fees of coaching, they can't afford the fees of like जिन्दगी सारे ऐसे चीज़े उनके लिए, शायद उनके parents यह सबसे बड़ी barrier होती वो सपने कुछ तो वही होते हैं, जो देखने से पहले हारदाते हैं हमाँ पास सुपैसानी, हम नहीं कर पाएंगे क्या आप कुछ आसा कर रहे हैं से students के लिए इस इंडिया में पैन इंडिया लेबल पर हमने इसार इंडिया शेशर रामिश और नाशनल टैलेंट एंड एक्जाम है जो 15 में को होने वाला है और 15 में को होने भी वाला है और आगे आने वाले टाइम में हम इसको फिर से लांच कर रहे हैं इन दे मन्त आप जून जिसमें बहुत सारे बच्चे ऐसा है जैसा मैंने बताया कि वो डिफिकल्टी लेबल उनका होता है कि उनको लगता है यार बहुत हाई-फाई कोचिंग है हम कैसे जोइन कर पाएंगे फीस ज़्यादा है मेबी कोविट सिनेरियो में आप भी देख रहे हैं हर किसी को सफर करना पड़ा किसी की जॉब चली गई किसी के साथ कैसा सिनेरियो था तो वहां से भी बच्चे हैं पेरेंट्स नहीं है या डिफिकल्टी लेबल है बटो फाउज की यूनिफॉर्म पहनना चाहते हैं तो उसके लिए हमें कॉंसेट लेके आए है एक बच्चा जो गाउं से है वह 12 में उसके 45 परसंट है या 90 परसंट है फॉर्ट की रिकॉर्मेंट यह नहीं है 90 परसंट है ऐसा नहीं कि आप फॉर्ज नहीं जॉइन कर सकते इवन आप पास हो गया इसका मतलब यह नहीं कि आप फॉर्ज यहां पर रिकॉर्मेंट यह है कि आपकी परस्नलिटी प्रॉफाइल का टेस्ट है तो डेफिनिट्ली आप आप फोस के लिए फर्स्ट स्टेप ट्वर्ट्स आम फोसस इसारें टीएच हम लेकिए जिसमें आपको एक्जाम देना है एक्जाम देके अगर आप हम टैलेंट देख रहे हैं अगर हमें लगता है कि आपके अंदर वह कबिलियत है तो एक वाइबा चोटा सा होगा जब आप इस वीडियो को सुन रहे हैं मैं चाहता हूं कि वह अगर चाहते हैं कि वह आम फोसे में उनको फीस आड़े आ रही है तो वह नहीं आएगी एक बार अपलाई करिया और डिफिनिट्ली आपको बेनिफिट मिलेगा क्या बात है क्या बात है मुझे मैं तो अक्सर बहुत सारी लोगों की कविताएं पढ़ता हूं लेकिन मुझे अभी मेरी कविता की दो लाईने यादारी है जो मैंने लिखा था कि रगों में दोड़ता फॉलाद सीने में जोशो जुनू की आग हवा की चाल को भी छुआ हूं हां मैं हिंदुस्तान का एक युवा हूं तो हिंदुस् अगर आप के लिए ऐसा कुछ हो सकता है तो आपको कैसे फेस्बूक पर लोग संपर्क कर सकते हैं अगर आप अपने उसमें चूड़ देते हैं तो वहां से फ्री करियर गाइडेंस भी स्टूडेंस ले सकते हैं उनको पता चल जाएगा कि एंडिये जॉइन करना है उनका ए इसे बिश्ट बुक्स कौन सी हैं कैसे तैयारी कर सकते हैं टाइम लाइन क्या है स्ट्राटजी क्या होनी चाहिए और वह वीडियो के थूभी चैनल को भी सब्सक्राइब करके वहां से रेगुलर अपडेट्स ले सकते हैं नोटिफेकेशिन के बारे बेवी डेफिनितली सो आप बिल्कुल इस बात को करिये और ना सिर्फ यहां पर हम बाते करने हैं बलकि इसी मैं कुछ भी करता हूं तो बड़े ही कहते हैं कि फिर मैं ऐसे भीडा उठा करके कोई भी चीज करता हूं कभी भी आप इनसे करिये इनकेस मतलब ऐसे तो आइसे तो आई डोंट थिंग सो कि कभी कुछ इसा लेट होगा रिप्लाइ आने में आप से कॉडिनेशन करने में इनकेस फिर भी होता है तो एक चानल आपका मेरी तरफ भी खुला हुआ है आप मुझे पस ऐसा लिखना कि संचूरियन सर्फ हैस्टेक संचूरियन लिख देना तो मैं तुरहन दिन का बहुत नंबर है मेरे पास में यह क्या है मिर्ची प्रतीक आपको इस वक्त इस जबर्दसी कॉन्वरसेशन में मिला शिश्र दिक्षित जी के साथ में फाउंडर एंड डिरेक्टर सेंचूरियन डिफेंस अकेडमी और थैंक यू सो मच और अल बेस्ट फॉर और आप देश को इसी तरीके से बहुत सारे नौजवान और जवान देते रहे हैं तो चलते चलते आप क्या कहना चाहेंगे जतने भी लोग इस वीडियो को देख रहा है मुझे लगता है कि limited chances होते हैं और जिंदगी एक होती है तो उसको best utilize करना है goal clarity बनानी है और सोचना है कि मैं सबसे best way में अपनी society को अपनी family को और वो organization जहां मैं join करूंगा सबसे best way में वो क्या हो सकता है और उसको आज ही decide करें आज ही सोचें कि मेरे लिए मैं किस चीच के लिए बनाऊँ uniform मेरे पर कैसी लगेगी जब rank prefix में करूंगा तो कैसा होगा जब मैं पाकिस्तान बॉर्डर पे चाइना बॉर्डर पे मेरी मेरा deployment होगा जब मैं अपने unit mates के साथ जाओंगा तो वह scenario क्या होगा वहां का weather कैसा होगा climatic scenario क्या होगा और situation कैसी होगी जब मैं family से बात करूंगा और network आएगा कभी जाएगा तो वह unfamiliar और वह adverse weather conditions में वह challenging scenario में वह high obtained situation पे काम करने में जो मज़ा है मुझे लगता है वो और कहीं नहीं है क्योंकि उसका experience मैं खुद कर चुका हूँ पिछले 10 सालों में this is my last message to all defense aspirants best of luck and God bless you all thank you जैहिंद ये बात तो माननी पड़ेगी कि दुनिया में बहुत सारे ऐसे profession होते हैं लेकिन ये एक passion होता है so thank you so much सनी दियोल लक्षे कुमार और रितिक रोशन में और अज़ा देवगन में अगर आप अब तक उस आमी की वर्दी को देखते आ रहे हैं तो प्लीज नहीं वो सिर्फ acting वाले ही है ठीक है आप असली वाले बन सकते हैं मिर्ची परफ्रती के आपके साथ जय हिंद जय भारत